पंजाब में एक स्कूल वैन में आग लगने से कई बच्चे जिन्दा जल गए घटना संगरूर के लॉंगो वाल की है जहां स्कूल वैन में आग लगने से चार बच्चों की जल कर मौत हो गई हाथसे के वक्त वैन में 12 बच्चे सवार थे संगरूर में एक निजी स्कूल की ये वैन बताई जा रही है छुट्टी होने के बाद बच्चे वैन से घर जा रहे थे वैन में करीब 12 बच्चे सवार थे बताया जा रहा है कि छुट्टी के बाद वैन स्कूल से थोड़ी ही दूर गई होगी कि अच्चानक आग लग गई इस हाथसे में 8 बच्चों को नजदीक के खेतों में काम कर रहे लोगों ने सुरक्षित बाहर निका लिया हालकि 10 से 12 साल की उम्रवाले 4 बच्चों को नहीं बचाया जा सका